स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल S2T में आजके शूग कंप्यूटर वेडनस डे में हम बात करेंगे एंवीडिया जट्सन नैनो के बारे में तो आये जानते हैं तो जैसा कि मेरा पिछला वीडियो था राजबेरी पाई फूर के बारे में यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सब्सक्सिंटम के बारे में तो इसका एपको आईडिया सबसे आसानी से होगा तो क्योंकि इसमें सिर्फ राम को बहार रखा जा रहा है बाकी सब चीज अंदर डाल दिया जाता है जैसे कि अगर आप computer बनाते हैं तो आप computer में थोड़ी कोलते कि wifi network का जो प्रोसेसर है वो अंदर रगाए जाए वो बहार रहता है आपको अलग से PCI कार्ड लेना पड़ता है या को एक डिवाइस खरीदना पड़ता है तो यहाँ इसका इतम उल्टा होता है कि हर चीज अंदर डाल दो ग्राफिक्स प्रोसेसर अंदर डाल दो सेंटर प्रोसेसिंग अंदर डाल दो बैसिकली जो आपको कंप्यूटर चाहिए जो मतलब सिम काट का प्रोग्रामिंग करता मतलब यह 5G मॉडर्ण चाहिए वह भी अंदर डाल जितना चीज हो सके अंदर डाल दो तो उसे हम लोग कहते है तो इसे मैनुस्ट्रण को कंट्रोल मिलता है कि एक ही सिस्टम चीज़ और निकाल सकते हैं तो इसी कारण से सिस्टम और चिप का मतलब पूरा मार्केट में बोल बाला है सिस्टम चीप के बादा है सिंगल बोर्ड कंप्यूटर जो पिछली बार हम लोग बात कर रहे हैं पिछले अथे में मतलब राजबरी पाई वह बहुत सारे और आया है मतलब आसूस भी बनाता है बहुत कंपनिया लेकिन राजबरी पाई जी इतरा है सिर्फ इसलिए कि अगर सॉफ्टर उस पर डंका नहीं है तो राजबरी पाई के साथ दोनों अच्छा है मतलब हाडवेर भी अच्छा है और सॉफ्टर भी अच्छा है लेकिन कम्यूटी इसको बहुत अच्छा बना देती है तो बहुत लोग आया कि मतलब उसमें यूस्टी दे दिया ये दे जादी एडवांस फंक्शन आ रहा है आपका रेफ्रिजरेटर में भी जरू से जादी एडवांस फंक्शन तो वो सबके लिए ये बनाया गया है जिससे हम लोग कहते है सिस्टम और मडियूल तो यह कोई ऐसा चीज नहीं को नया लेकिन आइडिया यह है कि आप रजबरी चाहिए बनाया उसमें आप यह स्लॉट करोगे तो यहां पे हम लोग बात करें एंविडिया जैटसन नानो के बारे में जो लगबक 100 डॉलर का अगर आपके कोई बाहर रेलेटिव है तो वो साथ साथ शाथ रुपए में खरी सकते हैं जाहें तो आप एमजोन से खरी सकते ह सकते हैं जो 10,000 रुपए में आपको आराम से मिल जाएगा आप बढ़ जाता है इंपोर ड्यूटी की चलते तो बढ़ जाता है और यह समझे इस दाम पे इकलवाता है एक्यूप्मेंट है जो आपको AI कोर दे रहा है फुल कंप्यूटर के साथ मतलब आप चाहें तो वो मतल अजबरी पाई भी बहुत सारा चीज को रिसाइकल किया था वैसे यह लोग भी कि रहा है कि राम का यह जो स्वाट है राम स्वाट है क्यों ताकि मतलब चाहिनीज मैनुफेक्चरर आराम से बना से किया आप किसी को बोले आप बढ़ पीसीवी बना के दो जिसमें 220 पीनो उ इस ममड्या में नागी रखेगा तो कुछ इंच यह होता है तो आप संट्रीक्ति कार्ट है और देंग था तो आप SD card से programming कर लीजे, लिख लीजे, जब आप पूरा कर लिए, जब इस board का और इस chip मतलब module का इस्तमाल करके आप पूरा बना ली है, तब आप Nvidia के पास जाईएगा, देखिए हमको 550 खरीदना है, हमको 600 खरीदना है, तो आप समझे, ये दो तरफा है, आपको school में सिखाने के लिए ये इस्तमाल किया जाएगा, जब आपको उससे कोई product बनाना चाहते है, आप ये खरीद लिजेगा, और ये सस्ता पड़ेगा आपको, तो वही समझे, और इसका computation को नापने के लिए हम लोग एक technology का इस्तमाल करते है, जिसे हम लोग कहते है flops, तो आप सुनते हो, ये तो exact detail पता है, 4 का भी detail नहीं है, तो 3 तो barely, barely 6 teraflop छू सकता था, तो 4 कि इतना भी high तवा कर ले, 20 gigaflop नहीं छू सकता, गीगा, और ये जनाब जी 470 gigaflops पे है, तो आप समझे, आप दान 3 गुनार दे रहे हैं, लेकिन आप processor समझ लिए, आप 20 भी नहीं पहुँच रहे ह ये इसे half teraflop system कहा जाता है, ये समझ लिए कुछ साल पहल, कुछ साल पहल कहा है, मतलब इसमें जो graphics का processing लगाया गया है, वो Maxwell architecture का है, और अगर आपको NVIDIA का अच्छे से detail नहीं पता है, तो Maxwell का मतलब के 900 series जो graphics का चलता था, वही technology, वही architecture इसमें इसमें इसमाल किया गया है, तो समझ लिए, performance के मामल है, मतलब ये कितना number crunch कर सकता है, दादा जी है, मतलब Raspberry Pi से compare ही नहीं करना है, multiple times का अंतर है, और power का, मतलब फिर जैसे हमाल ये कहीं, खूब सारा इस्तमाल करना है, या आपको कोई battery power application में इस्तमाल करना है, तो आपको ये पूछा जैने, कितना teraflop कितना watt पर दे रहे हो, माल लिजी आपका computer आप बना दिया, लेकिन आपको बना दिया, पतरजल बैटरी में पांच मुनिट में ख़तम हो जाता है, तो ये उसका, जिसे हम लोग काते है, watt per teraflop वो भी बहुत अच्छा है, इसलिए यहां पर बात कर रहे है, ये है development board, ये है 19 से market में आ गया है, तो आप तो Amazon पर असानी से मिल भी जाता है, तो फिर सवाल बनता है कि इसको क्यों खर्दा जाए, तो आप ये समझी cheapest AI platform है, तो अगर मैं simplify करता हूं, बच्चों के लिए, जैसे कि माल लिजे आप class 5 में, class 6 में, वहां पर raspberry pi बहुत अच्छा है, लिजे उसे बनाई है, voltage नापिये, उसे LED कंट्रोल कीजे, तो वह से बहुत अच्छा है, लेकिन आगे कहा जाएगा, तब ये काम आता है, तो समझी है, स्कूल से 11-12 तक आप raspberry pi मेरे, लेकिन college में जाकि जब आप advanced computer का पढ़ाई कर रहा है, तब ये काम आने लगेगा, क्योंकि AI को neural network के लिए core दियागे, तो वो सब है क्या, यही है, जो आपको Nvidia दे रहा है, वही वो सब लोग भी उसी type का technology इस्तमाल कर रहे है, तो इसलिए deep neural network को आपको समझने के लिए कि actually कैसा किया जाता है, ये बहुत अच्छा platform है, अब प्लस ये GPU parallelism पे चलता है, इसलिए उसमें मैं 6 core, 4 core, 32 core, GPU start होता है, 2000 CUDA cores, तो इसमें करीब 128 CUDA cores है, तो समझ लिए कि उतना सारा core क्यों है, क्योंकि आप operation को parallelize कर सकते हैं, और image recognition का, तो Nvidia आपको development kit देगा, यानि कि जो आप hardware ले रहे है, उसके साथ software भी आएगा, वो kit में एक AI का का अच्छा example दिया गया है, जिसमें 1000 object recognition पहले से training करके दिया गया है, तो आप देख सकते हैं, आप ये photo डालेंगे, वो अराम से बता देगा है, ये doggy है, cat है, banana है, जो भी है, और इसी का इस्तमाल, मतलब, real world में, मतलब, exact यही piece का नहीं, लेकिन ये technology का इस्तमाल, जैसे ये drone है, ये drone में 12 camera दिया गया, और इससे ये autonomous है, मतलब, ये खुद खुद पेड़ देखता है, पेड़ से dodge करेता है, तो आप बोलेंगे, ये ultra sound से ऐसा नहीं किया जासे है, नहीं, क्योंकि ultra sound बड़े-बड़े चीज़ को बहत अच्छे से देखता है, कि हाँ, building है, उससे बच बच जाएगा, लेकिन जंगल में अ ये सब आप सीखना चाते हैं, तो आपको इस तरह का platform खरीदना पड़ेगा, और जैसे आप autonomous drones बनाना चाते है, रोबोट बनाना चाते है, वो सब के लिए Raspberry Pi आपको सिफ मेकानिकल दे पाएगा, बहुत हुआ तो, left up button दबाईगा, तो left मुर जाएगा, क्योंकि उसके लिए नॉर्मल प्रोसेसिंग चाहिए, वो हो जाएगा Raspberry Pi से, लेकिन कि हाँ, कैमरा से क्या data आ रहा है, वो data का मतलब क्या है, उसको encode करो, decode करो, उसके बाद काम करो, वो नहीं कर पाएगा Raspberry Pi, तो उस सब के लिए अगर आप इस्तमाल करना चाहते हैं, तो ये चाहिए आपको, इसका इस्तमाल हो कैसे रहा है, यहाँ पर आपको मैं बारबर बताना चाहूँगा, कि अगर इसको आप खरीदते हैं, कि भाईए, ठीक हम बस हम 10,000 रुपय का कम्प्यूटर खरी लेते हैं, क्या ये कम्प्यूटर की तरह काम करेगा, हाँ, काम करेगा, ठीक ठाक है, क्यों कोई software का कुछ करना चाते है, इसका community बहुत छोटा है, लेकिन चनरली AI research बहुत पहुंचे वे लोग करते हैं, तो इसका कई लाथ लोग तो होंगे ही नहीं, तो इसी कारव समझे है, अब community का मत expert कीजे कि हाँ, एक forum में चले जाएंगे, वहाँ पर वो सब टीटेल में जाए community नहीं है, आपको support करने के लिए, फिर अगर लेकिन आपको AI में घुरस नहीं है, मुझे object recognition, जैसे आप देख सकते हैं, कि autopilot गाड़ी के लिए ये सब चाहिए, ये सब किया कैसे जा रहा है, ये सीखना चाहते है, तो ये ही खरीदना पड़ेगा, आपके वास्तों कोई और जाता है, और इसका बड़ा भाई, ये जघ्टिशन जो है, अगर आप इसको समझ लेते है, तो ये एकर समझ लेता है, ये मतलब समझ लिए कि यूनिवर्सिटी के लिए है, हाँ भाई, मतलब आप अच्छे से AI समझ रहे है, तो आप अगर स्टार्ट करना चाहते है, और해서 esse तो क्या इससे कर सकते हैं कर सकते हैं बस तकलीफ होगा क्योंकि आपके पास लंबा-लंबा यूट्यूब वीडियो नहीं है जो आपको बताएगा कि यह GPIO pin का कैसे इस्तमाल करते हैं लेकिन यह काम करेगा लेकिन अगर इसको यूटिलाइस करना चाहते हैं नहीं ठीक है मेरे लगबग 20 गुना 30 गुना जादा पावर है उसको यूटिलाइस करना तो आपको इस्तमाल करना पड़ेगा तब उसका परफॉर्मेंस एक्चुली आपको मिलेगा आप उसको कुछ कर पाएंगे और माल लिजे आपने कुछ आइडिया के जैसे कि माल लिजे एथरनेट फिर एक अपना PCB बनाई है और उसमें लगा के देखिए कि काम हो रहा है कि निए जब हो जाए तो PCB को चाइना में दे दीजिए और मास्क पर दिस और करने के लिए और अपना प्रोड़क्ट मार्किट में ला सकते हैं ऐसे बहुत सारे प्रोड़क्ट में किया जाता है तो बहुत बढ़िया है उसके लिए कि आप अपने से समझे कि AI का स्तवान करना है तब इसको लीजे बहुत ज़ाद आपके वास पैसा पड़ा हुआ है खाली की और राजबरी पाइसे को संतुष्टी नहीं बनाया गया नहीं यह एक अलग चीर यह है जिसे गाड़ी बनाई ज बनाया जा सकता है तो इसमें काफी केपिबिलिटी और एंवीडिया धीरे-धीरे AI के मार्केट में काफी अच्छा पहुंच बना रहा है तो एंवीडिया का सिस्टम समझ लेना आपके लिए फाइदे बंद होगा आगे जाके तो यह था मेरा प्रेजेंटेशन एंवीडिया नैनो जैट्सन के बारे में उमीद करता हो कर चला हो कुछ सीखने हो मिला हो अगर ऐसा है तो लाइक कर दीजे नहीं अच्छा लगा नहीं पसंद आया कोई बात नहीं आप डिस्लाइक दबा सकते हैं मैं कहोंगा डिस्लाइक धन्यवाद